लू की चपेट में जार्खन, उत्तर पश्रीम की सुस्क हवाओं ने बढ़ाई गर्मी, 15 जून तक ऐसा ही रहे का मौसम जार्खन में लगतार गर्मी बढ़ रही है, राजी का लगभग आधा हिस्सा गर्म हवाओं की चपेट में है, अधिकतम तापमान हर दिन बढ़ता ही जा रहा है, मौसम मिझ्यान केंद्री के रिपोर्ट के अनुसार पिछले 24 घंटे में, राजी का मौसम सुस्क रहा है, सब का मौसम अभी चल रहा है, ऐसे स्थिती पूरे महा रहने वाली है, मई से 15 जून तक गर्मी और बढ़ेगी, मौसम मिझ्यान केंद्री के रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर पश्चिम से चल रही सुस्क हवा के कारट जार्खन का आधा हिस्सा लूग की चपेट में आ चुका अधिक्तम तापमान बढ़ रहा है और गर्म हवाय चलने से लोगों का जीना मुहाल हो गया है, रिपोर्ट के मुताबिक 19 अप्रेल यानि आज राची और खुंटी का अधिक्तम तापमान 38 डिगरी सेल्सियस, 20 अप्रेल को 49 डिगरी सेल्सियस और 21 अप्रेल को 40 डिगरी से अधिक्तम तापमान 44 डिगरी सेल्सियस तक जा सकता है, हलके बादल चाने से राहत की उमीद, हालांकी अपने परणुमान में बादल चाने की बाद भी मौसम इभाग ने की है, 22 अप्रेल को हलके बादल चाय रह सकते हैं, वहीं जार्कन के दच्छडी हिस्से, पिशे अधिक्तम तापमान 44 डिगरी सेल्सियस तक पहुच सकता है, जबकि पशिमे सिंग्भुम, धनबाद, बोकारो, देवघर, चतरा, पलामो और गड़वा में अधिक्तम तापमान 45 डिगरी सेल्सियस तक पहुच सकता है, 11 बजे से दोपहर 3 मजे तक बचने की सला, भीसर गर गर्मी को देखते हुए, मौसम इभाग ने लोगों को एहतियात बरतने को कहा है, केंदर की ओर से सला भी जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि बहुत जरूरी ना हो, तो दिन के 11 से दोपहर 3 मजे तक घर से बाहर निकलने से बचे, अगर निकलना जरूरी है तो टोपी प पानी पीते रहें, जार्खन की और खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, हमारे चैनल न्यूज जार्खन पर चैनल को सस्क्राइब करें, साथ दाल आइकन को प्रेस करें